सभी पशुपालक साथियों को राम राम। Vet and dairy Gyan YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज के वीडियो में हम एक जो कॉमन डिजीज है, डिजीज कह लो, एक मैनेजमेंटल प्रॉब्लम कह लो, लेकिन ये प्रॉब्लम आज के टाइम में बहुत ज़्यादा चली हुई है और ये है एनेस्ट्रस, मतलब साइलेंट हीट भी बोल देते हैं और हिंदी में मदहीनता भी बोलते हैं। इस स्थिति के अंदर पशु खुल के हीट में नहीं आ पाता, तो इस स्थिति का हम पशु में management कैसे करें, पशु को कैसे इससे उबारें, क्या treatment करवाएं, क्या हम घर पे करें management उसका, जिससे इस स्थिति में सुधार हो सके। तो साथियों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको ऐसी बढ़िया बढ़िया जानकारी मिलती रहे। तो साथियों, जो एनिस्ट्रस है या साइलेंट हीट है, वो जो repeat breeding है उसी के अंदर आता है, repeat breeding में ही आता है। repeat breeding साथियों बहुत से आठ से दस टाइप होते हैं repeat breeding में, अगर आप देखोगे तो उसी का एक पहलू है। तो इसके ऊपर आज हम चर्चा करेंगे कंप्लीट, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, स्किप ना करें। तो जो साइलेंट हीट है या एनिस्ट्रस है, ये होती क्यों है? सबसे पहला कारण इसका एस्ट्रोजन हार्मोन की पशु में कमी, या फिर जैसे पशु के अंदर कोई भी गर्भाशय संबंधी बीमारी जैसे पायोमेट्रा है, ममिफिकेशन ऑफ फिटस है यानी भ्रूण का अंदर मर जाना, मैसरेशन ऑफ फिटस जिसको अपने देसी भाषा में पशु का छड़ना बोलते हैं, और या फिर पशु की जो ओवरी पर पी सी एल बनी रहना, ये इसके कारणों के अंदर एक अपना सबसे बड़ा पौष्टिक आहार की कमी। पौष्टिक आहार यानी पशु के अंदर विटामिन ए, ई और डी मुख्य रूप से, और जो मिनरल है इसके अंदर कैल्शियम, फास्फोरस और आयोडीन की कमी की वजह से भी ये दिक्कत होती है। कई पशु बहुत ज़्यादा मोटे हो जाते हैं, चर्बी चढ़ जाती है, तो उस स्थिति में साथियों जो ओवरी है उसके ऊपर चारों तरफ से दबाव बन जाता है, जिससे वो एक जगह इकट्ठी हो जाती है। और एक कारण इसका, जैसे पशु की उम्र अधिक हो जाती है तो वो मतलब कि ज़्यादा आहार चारा पानी खा नहीं पाता, तो उसके अंदर प्रॉपर न्यूट्रिशनल जो उसकी ज़रूरतें हैं वो कंप्लीट नहीं हो पाती, तो इस वजह से भी ये मदहीनता या एनेस्ट्रस का कारण बनता है। अब इसका आप treatment कैसे करें, तो सबसे पहले साथियों जो अपने पास आपके जो नज़दीक पशु पैरावेट भाई है या डॉक्टर है उसको बुला के ओवरी की मसाज करवाएं, जांच करवाएं कि अगर उसके अंदर पी सी एल बनी हुई है, या अपना देसी भाषा में बोल रहे हैं कि उसके अंदर ओवरी के ऊपर सिस्ट बनी हुई है, गांठ बनी हुई है, होती तो सी एल है लेकिन गांठ मान लो आप, तो वो भी चेक कर लेगा। अगर वो बनी हुई है तो उसका treatment अलग होगा, उसको हल्के हाथ से फुड़वा के और आपको सफाई करवानी है दो से तीन दिन पशु की। उसके बारे में दोस्तों अगले वीडियो में चर्चा करेंगे।
लेकिन अगर वो दिक्कत नहीं है तो आप treatment कैसे करें? तो साथियों डे फर्स्ट पर जब आप पशु की मसाज करवाएं ओवेरी की, उसी समय पैरावेट बाई से एस्ट्रोडाइल वालरेट, जिसमें साल्ट आता है एस्ट्रोजन हार्मोन का, पाँच एम जी इंजेक्शन लगवाना है। और ये इंजेक्शन साथियों आपको दो दिन बाद दोबारा पाँच एम जी लगवाना है। इसके बाद आपको कंप्लीट treatment आपके घर पे करना। उसके अंदर करना क्या है, जो क्लोमफेन साइट्रेट फेरीवेट ट्रेड नाम से टैबलेट आती हैं, ये टैबलेट और इसके साथ आपको साथियों विटामिन ई की चार सौ एम जी की टैबलेट, ये दोनों आपको उसको पंद्रह दिन डेली की एक टैबलेट देनी है। इसी के साथ आपको चालू करनी है न्यूट्रीसेक एडवांस टैबलेट, जो कारगिल की आती है साथियों, बहुत ही बढ़िया टैबलेट आती है। इसके आपको तीन पैक लेके आने हैं, एक पैक में सात टैबलेट आती हैं और ये आपको इक्कीस दिन तक आपके पशु को देना ही देना है। और सबसे लास्ट में साथियों जो विटामिन मिनरल हैं कंप्लीट उनकी पूर्ति के लिए जो एनिस्ट्रस है, repeat breeding है, उसके अंदर बहुत ही शानदार रिजल्ट वाला जो मिनरल मिक्सचर आता है वो है दोस्तों केमिन का Repromin powder. Repromin mineral mixture Kemin का जो आता है सबसे शानदार रिजल्ट है इसका। तो ये आपको एक किलो आधे किलो नहीं देना साथियों, आपको कम से कम दो किलो लेके आना है। दिन के सौ ग्राम के हिसाब से आपको बीस दिन ये भी देना है। और उसके बाद जब आपका पशु हीट में आए तो साथियों देखना वो पशु अच्छे से हीट में आएगा और आप ए आई करवाएं, वो हंड्रेड परसेंट सक्सेस रेट देगा। अब आपको management में क्या चेंजमेंट करने हैं, चेंजमेंट एक तो ये करना कि आपको अपने पशु को दिन में तीन से चार बार पंद्रह से बीस मिनट आप उसको एग्जामिन करें कि भाई उसके हीट में आता तो व्यवहार में कितना बदलाव आता है, क्योंकि इसमें नॉर्मल हीट आती है, हल्की हीट आती है, ज़्यादा कुछ पता नहीं लग पाता। दूसरा काम आपको ये करना कि अपने पशु को दोस्तों कई साथी मारते पीटते हैं, वो काम नहीं करना, क्योंकि इससे पशु स्ट्रेस में जाता है। स्ट्रेस में जाने साथियों पच्चीस से तीस परसेंट फर्क पड़ता है हीट के ऊपर, ये काम नहीं करना। और एक तीसरा, अपने पशु को साथियों पहले लोग घुमाते थे, पशुओं को बाहर छोड़ते थे, अब वो काम बंद हो गया। तो अपने पशु को डेली आधे घंटे से एक घंटे के बीच आप पशु को ज़रूर घुमाएं, एक्सरसाइज करवाएं, ये दिक्कत नहीं होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें और अधिक अधिक साथियों तक जानकारी पहुँचे। धन्यवाद।